Hi friends, welcome to Rambha magical kitchen. आज मैं बनाने जा रही हूँ साउथ इंडियन रेसिपी Appam. ये बहुत ही हल्का होता है और इसमें एक बूंद तेल या घी नहीं यूज़ करेंगे और ये झटपट बन जाने वाली यानी पंद्रह मिनट में बन जाने वाली रेसिपी है। तो उसके साथ चट खाने के लिए चटनी बनाएंगे। उसके लिए ले लेंगे हाफ कप पीनट्स यानी मूंगफली, हाफ टी स्पून धनिया सूखा हुआ, नमक टेस्ट के अनुसार, और लेमन जूस यानी नींबू का रस, दो ग्रीन चिल्ली। ये ग्रीन चिल्ली है, ये वो रेड हो चुका है। आप कम खाना चाहते हैं तो कम भी ले सकते हैं ये ग्रीन चिल्ली, क्योंकि मैं थोड़ा ज़्यादा ली हूँ। हाफ टी स्पून जीरा, कुछ पत्ते करी लिप्स के, और ये चीनी है। अब इसको ग्राइंड कर लेंगे। सबसे पहले भूनेंगे। उसके लिए मैंने एक पैन रख दिया है गर्म होने के लिए। और उसके बाद इसको इसमें पीनट्स डाल देंगे यानी मूंगफली, और इसको भूनेंगे। अब इसमें डाल देंगे, थोड़ा भून चुका है। उसके बाद डालेंगे धनिया का बीज यानी coriander seeds. इस जब मूंगफली थोड़ा भून जाए उसके बाद ही डालें, नहीं तो क्योंकि छोटा होता है, छोटा दाना है धनिया, तो वो जल्दी जल जाएगा। अब इसमें डाल देंगे जीरा और उसको भी भूनेंगे, या तो आप अलग-अलग भी भून सकते हैं। अब इसमें दोनों ग्रीन चिल्ली को भी डाल देंगे, उससे बहुत अच्छा टेस्ट आता है। अगर भून देंगे इस तरह से तो बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। आप अगर कम खाना चाहते हैं मिर्ची तो आप कम लें, क्योंकि बहुत ही तीखा होता है। मेरे घर में थोड़ा सा तीखा खाया जाता है, इसलिए मैं दो ग्रीन चिल्ली डाली हूँ। अब देखिए ये लगभग भून चुका है। थोड़ा सा कुछ पत्ते जो करी पत्ते के लिए थे उसको भी डाल देंगे और कुछ सेकंड के लिए इसको भी भून लेंगे। अभी देखिए ये भून चुका है। अब इसका गैस बंद कर देंगे और इसको ठंडा होने देंगे। उसके बाद ग्राइंड करेंगे ठंडा होने के बाद। इसको लो फ्लेम पे ही पूरा भूनें। देखिए अभी ठंडा हो चुका है, अब इसको ग्राइंड कर लेंगे। ग्राइंडर जार में इसको डाल देंगे। देखिए सारे जो मूंगफली के छिलके थे सारे मैंने निकाल दिया। वो ऑप्शनल है, आप निकाल भी सकते हैं, नहीं भी आप निकाल सकते हैं। उससे चटनी थोड़ा सा वाइट होता है, इसलिए मैंने निकाल दिया है। अब इसमें थोड़ा सा नमक डाल देंगे, चीनी डाल देंगे हाफ टी स्पून, और पानी डाल करके इसको ग्राइंड कर लेंगे। अब इसको ग्राइंड कर लेंगे, बिल्कुल पतला स्मूथ इसको ग्राइंड करेंगे। देखिए ये ग्राइंड हो चुका है। अब इसको खोल करके देखते हैं कैसा बना है ये। देखिए देखिए इस तरह से, देखिए अब बिल्कुल स्मूथ हो चुका है। अब इसको बॉल में निकाल लेंगे। अब इसमें थोड़ा सा जो लेमन जूस है उसको भी मिक्स कर लेंगे, हाफ टी स्पून।
अभी मिक्स हो चुका है, अब इसमें छौंक लगा लेंगे। उसके लिए मैंने एक पैन रख दिया गैस पे। अब इसमें वन टीस्पून तेल डाल देंगे। मैंने रिफाइंड तेल डाला है। अब इसको गर्म होने के बाद मस्टर्ड सीड डाल देंगे, यानी ब्लैक मस्टर्ड सीड डालेंगे। अब इसमें हींग डाल देंगे थोड़ा सा। हींग डालने से गैस का अब अगर प्रॉब्लम होता है तो ठीक हो जाता है। और उसके बाद जो करी पत्ते मैंने चार पांच लिए थे उसको भी डाल देंगे। ये ऑप्शनल है, अगर आपके पास नहीं है तो आप नहीं भी ले सकते हैं। अब ये तड़का तैयार है, अब इसको चटनी में डाल देंगे। अब इसको मिक्स कर लेंगे। अब अगर तड़का नहीं डालना चाहते हैं तब भी आप खा सकते हैं, टेस्टी बहुत ही चटनी लगता है ये। देखिए ये चटनी मिक्स कर लिया मैंने। अभी चटनी तैयार है Appam में खाने के लिए। अब Appam का जो बैटर बनाएंगे उसके लिए मैंने ग्राइंडर जार ले लिया है। अब उसमें सूजी डाल देंगे, हाफ कप सूजी जो मैंने लिया है उसको डाल देंगे और दही डाल देंगे। दही ज़्यादा खट्टी नहीं होनी चाहिए। अब इसमें थोड़ा सा नमक डाल देंगे, चीनी डाल देंगे हाफ टी स्पून, पानी डाल देंगे वन फोर्थ कप। अब इसको ग्राइंड करेंगे। देखिए ग्राइंड हो चुका है। अब इसको खोल के देखते हैं, दिखाती हूँ मैं कितना पतला होना चाहिए। देखिए इस तरह का बैटर होना चाहिए। अब इसको बॉल में निकाल लेंगे। अब इसमें इनो डाल देंगे। देखिए इस तरह का पतला होना चाहिए। देखिए अब इसमें वन फोर्थ टी स्पून Eno डाल देंगे। इनो डालने के बाद मिक्स कर लेना है और उसके बाद फटाफट इसको Appam बना देना। अगर जितना टाइम अब देर करेंगे उतना आपका जो जाली होगा वो कम बनेगा। तो जब मैंने बैटर बनाना शुरू किया था उसके पहले ही गैस पे पैन रख दिया था गर्म होने के लिए। अब पैन बिल्कुल गर्म होना चाहिए ज़्यादा। अब इसके ऊपर बैटर डाल देंगे। अब इसको स्पैचुला से कुछ चलाएंगे नहीं, यानी चम्मच से कुछ नहीं, इसको ऐसे ही छोड़ देंगे। देखिए जाली बनना शुरू हो गया। देखिए कितना अच्छा जाली बन गया है, आप देख सकते हो। बिल्कुल मैं डायरेक्ट दिखा रही हूँ।
देखिए कितना अच्छा जाली बना और कोई भी तेल या घी इसमें एक बूंद भी नहीं लगा है। आप इसको लोहे के तवे में भी बना सकते हैं, उस पर थोड़ा सा तेल डाल दें और उसको पोंछ लें और कुछ बूंद पानी का भी दे सकते हैं और उसको बाद पोंछ करके उसको लोहे के कढ़ाई पे भी यानी तवे पे बना सकते हैं। देखिए कितना अच्छा जाली बना है ये। मैं इसको थोड़ा पास से दिखाती हूँ। देखिए है ना, बिल्कुल बहुत ही जाली बना है या बहुत ही टेस्टी लगता है ये Appam. नाश्ते के लिए तो परफेक्ट है, आप डिनर लंच कभी भी खा सकते हो। देखिए तो अब इस ये जो Appam है हो चुका है। अब देखिए उसको और पास से दिखाती हूँ मैं। अब इसको निकाल लेंगे। दूसरा Appam डाल के मैं दिखाती हूँ। अब फिर से इसको पैन को पूरा फुल गरम करेंगे। थोड़ा सा इसको घुमा लेंगे ताकि शेप अच्छा आ जाए। और गर्म हो, बिल्कुल पैन गर्म हो, उसके बाद थोड़ा सा कम कर लेंगे। देखिए जाली बन चुका है, कितना अच्छा जाली बना ये, कितना अच्छा लग रहा है। अब बिल्कुल सॉफ्ट होता है Appam ये। और उसके बाद आप गैस को लो टू मीडियम पे कर दीजिए। बिना तेल बिना घी और झटपट बन जाने वाला नाश्ता कितना अच्छा ये है। देखिए मैं पास से, बिल्कुल पास से सबको दिखा रही हूँ, कितना अच्छा लग रहा है ये, आप देख सकते हो। देखिए इसको मैं पास से और दिखा रही हूँ, ये, ये भी हो चुका है। इसको देखिए और पास से मैं दिखा रही हूँ कितना जाली बना है। देखिए कोई भी तेल कोई भी घी इसमें नहीं डाले हैं और झटपट बन जाने वाला ये रेसिपी है। देखिए कितना जाली बना है। अब ये हो चुका है, अब इसको निकाल लेंगे। देखिए मैंने सारे Appam को बना लिया है। तो इस तरह से आप Appam बनाइए और बिना तेल और बिना घी का। देखिए इसको मैं फोल्ड करके दिखाती हूँ कितना सॉफ्ट है। देखिए कितना सॉफ्ट है। अगर आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आया हो तो मेरे वीडियो को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और बगल में बेल बटन होगा उसको दबाना नहीं भूलिए और अपने फ्रेंड और फैमिली को शेयर कीजिए।